बहुत बहुत स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं उसके अंदर आप जो है इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं, इंस्टाग्राम में अगर आपको बोनस का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है तो आज की वीडियो आपके लिए ही है। यहाँ पर मैं आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे आपको बोनस का ऑप्शन जो है शो हो सकता है आपके इंस्टाग्राम में। आपने सब जगह पर चेक कर लिया है अपनी सेटिंग वगैरह में जाकर, बट आपको बोनस का जो ऑप्शन है वो अपने पूरे इंस्टाग्राम में शो नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर कैसे आपको इसको लेकर आना है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। यहाँ पर तीन से चार सॉल्यूशन बताऊँगा, उनको अप्लाई करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए जान लेते हैं कैसे हमें बोनस का ऑप्शन मिल जाएगा। सबसे पहले आपको अपने इंस्टाग्राम में जाना होगा। इंस्टाग्राम में जैसे ही आप जाएंगे कुछ इस तरह से आपके सामने इंस्टाग्राम ओपन होगा। आपको अपनी प्रोफाइल पर चले जाना है। ऊपर थ्री लाइन्स देखने को मिल रही है, थ्री लाइन्स पर क्लिक कर लीजिएगा। Then उसके बाद आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन सबसे ऊपर देखने को मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप सेकंड सेटिंग एंड प्राइवेसी पर क्लिक करेंगे then आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पर आपको नीचे आना है। आप जैसे स्क्रॉल करेंगे तो आपको नीचे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अकाउंट टाइप एंड टूल्स। तो आपको अकाउंट टाइप्स एंड टूल्स पर क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट, इस पर आपको क्लिक करना है। Then यहाँ से अपने अकाउंट को आपको प्रोफेशनल बना लेना है। यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा अपनी कैटेगरी, जिस भी टाइप का आपका अकाउंट है वहाँ पर बना लीजिएगा। वीडियो क्रिएटर कर लेता हूँ। वीडियो क्रिएटर पर क्लिक करने के बाद डन कर देता हूँ। आप यहाँ पर अपनी कैटेगरी के हिसाब से, अपने अकाउंट की कैटेगरी के हिसाब से उसको कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हैं। नीचे थर्टी सेकंड रुकने को बोल रहा है तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे। Then उसके बाद क्रिएटर है, क्रिएटर पर नेक्स्ट कर देना है आपको। नेक्स्ट करने के बाद कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। Then उसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर से कट कर देना है। कट करने के बाद अब यहाँ पर आपका अकाउंट जो है वो प्रोफेशनल बन चुका है। गाइस देख सकते हैं नीचे यहाँ पर प्रोफेशनल डैशबोर्ड लिखा आ चुका है, तो आपका अकाउंट प्रोफेशनल हो चुका है। ये काम आपको कर लेना है। Then उसके बाद आपको क्या करना है, फिर अगर ये काम करने के बाद भी आपको बोनस का ऑप्शन ना मिले तो आपको जो है थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है। Then उसके बाद सेटिंग एंड प्राइवेसी पर क्लिक कर लेना है। Then उसके बाद स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है हेल्प का। हेल्प पर आपको क्लिक करना है। ऊपर रिपोर्ट अ प्रॉब्लम आ चुका है, रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पर फिर से आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप रिपोर्ट अ प्रॉब्लम करेंगे फिर से आपको रिपोर्ट अ प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर इंक्लूड एंड कंटिन्यू है, इंक्लूड एंड कंटिन्यू पर क्लिक करिए। यहाँ पर आपको एक रिपोर्ट सबमिट होगी करनी होगी, वो क्या है आप देख लीजिए। Hello Instagram team, in my Instagram bonus option not showing, please fix this problem as soon as possible. यहाँ पर माई यूज़र नेम है, माई यूज़र नेम के सामने जो भी आपका अकाउंट नेम है, यूज़र नेम है, वो आपको लिख देना है, जो भी आपका यूज़र नेम है। और यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ सेंड देखने को मिल रहा है, सेंड पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप यहाँ पर ये रिपोर्ट सबमिट कर देंगे तो आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। Then उसके बाद आप एक और काम कर लीजिएगा, यहाँ से आने के बाद प्ले स्टोर पर आइएगा। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको इंस्टाग्राम को सर्च कर लेना है। इंस्टाग्राम को सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा डेवलपर कंटैक्ट, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर ईमेल लिखा मिलेगा, आपको ईमेल पर क्लिक कर देना है।
जैसे आप ईमेल पर क्लिक करेंगे इस पेज पर आ जाएंगे। आपको यहाँ पर भी रिपोर्ट सबमिट करनी होगी, सेम रिपोर्ट यहाँ पर लिखनी है और यूज़र नेम के सामने अपना जो है यूज़र नेम लिख देना है। देन उसके बाद सेंड का ऑप्शन देखने को मिल रहा है ऊपर की तरफ, तो ये मेल मेल आपको यहाँ से सेंड कर देनी है। जैसे आप मेल सेंड करेंगे आपको फीडबैक मिल जाएगा और आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। सिर्फ ये काम आपको कर लेना है। अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.